नमस्कार, मैं दिनेश कपूर। मेरे व्यक्तित्व के घुमक्कड़े हिस्से का आपको पता नहीं है क्योंकि मैंने कभी उसकी चर्चा नहीं की। मुझे घूमने का शौक़ भी है और आदत भी है। मैं विश्व के पांचों कॉन्टिनेंट्स में भ्रमण कर चुका हूँ। चूँकि मेरे पास ग्रीन कार्ड था, सो अमेरिका में भी आने जाने में मुझे कोई असुविधा नहीं होती थी। कई बार तो ऐसा होता था कि ट्रैवल करने का मन किया और एक झोले जैसे सूटकेस में कपड़े भरे और निकल लिया। एक जगह रहकर जल्दी ऊब जाता हूँ, सो कई बार तो अमेरिका में 10 दिन रहकर या 20 दिन रहकर लौट आता था। अमेरिका में रहने की ऑप्शन होने के बावजूद इंडिया से मैं पीछा नहीं छुड़ाना चाहता था। मैं इंडिया की लगभग हर जगह घूम चुका हूँ। हेरिटेज सिटीज़ में तो मैं कई बार गया हूँ, जैसे दिल्ली, आगरा, जयपुर, वाराणसी, सारनाथ, खजुराहो, Kashmir, Puri, north east, south India वगैरह और नेपाल भी। आज मैं आपको बताऊंगा कि इंडिया के शहरों में घूमने या काम करने के लिए अगर जाना हो तो किन बातों का ख्याल रखें और क्या तैयारियां करें। टूर और वेकेशन में फ़र्क करना ज़रूरी है। टूर एक फॉर्मल स्थिति है जिसमें आप और आपका सारा प्रोग्राम कोई ट्रैवल एजेंसी तय करती है, जिसमें आपकी टिकट जहां जा रहे हैं वहां की साइट सीइंग के लिए ट्रांसपोर्ट यानी कार वगैरह या कोच या बस, गाइड, होटल, ये सब ट्रैवल एजेंसी निश्चित करती है। ये उनका काम है जिसके लिए वो आपसे जी भर के पैसे लेते हैं। उसमें क्या होता है कि आपको एक कार्यक्रम, एक प्रोग्राम के अनुसार चलना होता है जो एजेंसी तय करती है। जैसे कि माना कि आप दिल्ली, आगरा, जयपुर के टूर पर जा रहे हैं, जिसे गोल्डन ट्रायंगल भी कहा जाता है, तो आपको कितने बजे उस जगह पहुंचना है जहां से आपको पिक किया जाएगा, वहां से लेकर बस रास्ते में खाने के लिए कहाँ रुकेगी, वहाँ खाना कैसा मिलेगा, ये सब पूर्व निश्चित होगा। आप अपनी मर्ज़ी नहीं चला सकते। फिर आगरा या जयपुर वहाँ पहुंचकर आपकी शाम और डिनर का टाइम फिक्स होगा। अगली सुबह कितने बजे उठना है और तैयार होकर ब्रेकफास्ट करके कब साइट सीइंग के लिए निकलना है, ये सब वो एजेंसी तय करेगी। वहाँ क्या क्या देखना है और कितने समय के लिए देखना है, सब तय होता है। उसमें आपको एक डिसिप्लिन के अंदर चलना होता है जो सुविधाजनक भी है और तकलीफ़ दे भी। डिपेंड करता है आपके एटीट्यूड पे, आपकी मानसिकता पर। वेकेशन में आप अपनी मर्ज़ी से उठते हैं और घूमते हैं। जब शहर घूमने का मन करे तो होटल वालों से कहते हैं कि आपके लिए टैक्सी और गाइड का इंतज़ाम कर दें। दोनों के अपने फ़ायदे और नुकसान हैं।
कभी कभी टूर और वेकेशन दोनों एक साथ मिलाकर भी कर सकते हैं, कॉम्बो टाइप से। जैसे आप दिल्ली, आगरा, जयपुर के टूर के बाद गोवा फ्लाई कर सकते हैं, सी बीच पर रेत पर लेट कर धूप तापने के लिए, और ये वेकेशन होगा। टूर और वेकेशन में वेदर का रोल बहुत इम्पॉर्टेंट है, तभी तो ऑफ सीज़न और पीक सीज़न कहा जाता है। नॉर्मली ठंडा मौसम टूर या वेकेशन के लिए ठीक रहता है। इंडिया जैसे गर्म देश में तो गर्मियाँ आपको झुलसा सकती हैं। एक तीसरे किस्म का टूर और है जिसे बिज़नेस या ऑफिशियल टूर कहा जाता है। उसमें कोई बाध्यता होती है तो वो आपके ऑफिस की होती है। ज़्यादातर कंपनी आपको घूमने जैसे विलास का समय नहीं देती। कंपनी का काम करो और वापस लौटो। मैं अपने टूर्स या वेकेशन को एक एक्सपीरियंस के रूप में लेता हूँ, एक ऐसे अनुभव की तरह जो मुझे याद रहे। टूर सिर्फ एक थका देने वाला अनुभव भी हो तो भी थकावट ऐसी होनी चाहिए कि जिसमें मज़ा आए। इसके लिए ज़रूरी है कि आप कुछ तैयारियां करें। मैं विदेश जाता हूँ तो ये तैयारियां 1 से 2 महीने पहले शुरू हो जाती हैं। अपने देश में लगभग 1 महीने पहले, अर्थात सारी बुकिंग्स मैं 1 महीने पहले करवाता हूँ। इससे डील भी अच्छी मिलती है और आप निश्चिंत होकर दूसरी चीज़ें जैसे उस स्थान के बारे में पढ़ना या जानना या किसी से पूछना वगैरह कर सकते हैं। अगर बिज़नेस के लिए जाना हो तो सबसे पहले पैकिंग कीजिए टूर के हिसाब से। तीनों टूर्स, टूर, वेकेशन या बिजनेस टूर, सबके लिए क्या पैक करना है ये आप पर निर्भर है। बस ये ख्याल रहे कि भार कम से कम रहे। अगर आपको बाहर भी घर जैसी ही सुविधाएं चाहिए तो प्लीज़ घर पर ही रहिए। जब मैं तैयारियों के लिए महीनों, 2 महीनों या 1 महीने या 1 सप्ताह की बात करता हूँ तो उसमें कपड़ों के अलावा उस जगह के बारे में जानने की भी मियाद इंक्लूडेड है। आप अपने मित्रों से जो वहाँ जा चुके हों उनके अनुभव से फ़ायदा उठा सकते हैं, और नहीं तो गूगल तो है ही। बहुत ज़रूरी है कि जहां आप जा रहे हों वहां की थोड़ी या बहुत जानकारी लेकर चलें, इससे आपका टूर मीनिंगफुल हो जाएगा। कपड़ों वगैरह के लिए आप ये कर सकते हैं कि एक बड़े से सूटकेस को खोल कर अलमारी में रख दीजिए और जो जो आपको याद आता जाए उसमें फेंकते चलिए। लास्ट डे पर उसे सुव्यवस्थित करें, 1 या 2 जितने भी सूटकेस आपको चाहिए। टॉयलेटरी का सारा सामान ट्रैवल वाले दिन ही रखा जाता है। बस ये याद रहे कि सामान थोड़ा और कम से कम हो। मुंबई में यदा कदा आता जाता रहता हूँ टूर, वेकेशन और बिज़नेस तीनों के लिए। वहाँ मेरा सबसे लंबा स्टे 6 महीने का था, जब मैं अपनी फीचर फिल्म प्यार के रंग हज़ार बनाने, जिसमें कृष्णा अभिषेक, श्वेता कृष्ण, साधना सिंह, किरण कुमार जैसे कलाकार थे, और उस चक्कर में वहाँ लुटने गया था। मुंबई एक अद्भुत शहर है। पहले ये केवल 6 आइलैंड्स का एक ग्रुप था, 6 टापुओं का एक ग्रुप था, जहाँ बहुत सी हिंदू वंशावलियों ने राज किया। 14वीं शताब्दी में गुजरात के मुस्लिम सुल्तानों ने इन्हें अपने आधिपत्य में लिया, लेकिन लगभग 200 साल बाद 1534 ईस्वी में इसे पुर्तगाली अधिकारियों को सौंप दिया।
उन्होंने इसका नाम bom-bahai रखा। 127 साल बाद 1661 में इसे कैथरीन ऑफ ब्रेगेंजा के ब्याह में दहेज का एक हिस्सा बनाकर भेंट कर दिया गया, जब उसकी शादी इंग्लैंड के चार्ल्स the second से हुई थी 21 सितंबर 1668 ईस्वी में। यानी 21 सितंबर 1668, यानी शादी के 7 साल बाद चार्ल्स ने ये 6 आइलैंड्स ईस्ट इंडिया कंपनी को दे दिए 10 पाउंड्स सालाना रेंट पर। आज के मुंबई में मेरा मानना है कि इसमें इतना कीचड़ है जो यहाँ की अप्रत्याशित बरसात की वजह से है, जो कभी भी हो जाती है, और उस गंदगी की वजह से है जो लोग पान की पीक या लिफाफों को बेपरवाह इधर उधर फेंक कर फैला देते हैं। शहर के अमीर इलाकों को छोड़कर मुंबई में कीचड़ और गंदगी थोड़ी ज़्यादा है और इसीलिए पॉल्यूशन भी बहुत है। यही हाल दिल्ली का भी है और इसलिए मुंबई में चलने का मज़ा 10 फुट ऊंचे बांस में पैर बांध कर चलने का है, जैसा हम बचपन में सर्कस में देखा करते थे। समुद्र से आती शीतल और स्वच्छ बयार भी पैदल चलने वालों के लिए अधिकतर बदबूदार होती है, लेकिन 10 फुट ऊंचाई पर ये हवा बड़ी सुहानी और रोमांटिक है। मुंबई वहाँ प्रगति के अवसर ढूंढने के लिए आए व्यक्तियों के लिए ज़्यादा उदार नहीं है। वो आशा जगाती है, लेकिन फिर उसे समुद्र की उफनती लहरों की तरह चट्टानों पर पटक देती है, चूर चूर होने के लिए। रोज़ लगभग 10,000 लोग काम की तलाश में या एक्टर बनने की इच्छा लिए इसके स्टेशन पर उतरते हैं और उनमें से केवल 1% सफल होते हैं, बाकी सब मामूली कामों में उलझ कर रह जाते हैं। मुंबई एक महत्वपूर्ण शहर होने के बावजूद इसमें भ्रमण योग्य केवल एलिफेंटा की गुफाएं हैं, कोई और हेरिटेज स्ट्रक्चर नहीं है जैसे दिल्ली में है। हालांकि ट्रेवल एजेंसी आपको कई जगहों के टूर पर ले जाती है। वो क्या है? मैंने जुहू में बना इस्कॉन टेम्पल भी देखा और उसमें रखी रेड कैथीड्रल की एक पेंटिंग ने मुझे हैरान कर दिया, जो रशियन आर्ट से प्रभावित थी। जो सुबह उठ सकते हैं उन्हें बीच पर टहलते हुए मुंबई के रहने वालों का जायका लेना चाहिए। मुंबई बिजनेस के मामले में चुस्त गुजरातियों और मारवाड़ियों से भरी है। ये सब matter of fact no nonsense businessman हैं और कई सौदे यहाँ अरेबियन समुद्र तट पर टहलते हुए तय हो जाते हैं। सुबह सुबह ससून डॉक्स पर फिशरमैन को फिश बेचते देखना एक अनुभव है। इसके अलावा गांधी जी का मणि भवन, काला घोड़ा, जहांगीर आर्ट गैलरी, सिद्धि विनायक मंदिर, हाजी अली दरगाह, Bandra band stand, Marine Drive, Colaba causeway और बहुत से छोटे मोटे और दूसरी जगह हैं जो आपको आपके टूर में ट्रेवल एजेंट दे देते हैं। याद रहे, मुंबई का मौसम गर्म और ह्यूमिड है। किसी छाया वाली जगह पर खड़े होंगे तो हवा अच्छी लगेगी वरना धूप चुभती रहेगी, इसलिए कपड़े बेहद लाइट पहनने होंगे। मुंबई का सफ़र अधूरा रहेगा अगर आप धोबी घाट, मुकेश अंबानी के अभूतपूर्व, अपरंपरागत और कुछ शंकाओं के कारण त्याग दिया गया आधुनिक महल जैसा घर नहीं देखेंगे। इसके अलावा आप फिल्म सिटी भी जाना चाहेंगे, जहां आप शूटिंग देख सकेंगे। जुहू बीच के सामने सड़क पर इस मत्स्य कन्या की खूबसूरत प्रतिमा भी देखने लायक है। ये स्लम्स शाहरुख खान के घर मन्नत के आगे हैं और एक कंट्रास्ट पेश करते हैं। ब्रिटिश आर्किटेक्चर पर आधारित ये बिल्डिंग अब मुंबई म्यूनिसिपैलिटी का मुख्यालय है, पर देखते बनता है। लेकिन जैसे दिल्ली एक हेरिटेज सिटी है, वैसी ना होने के बावजूद मुंबई एक ऐसा तजुर्बा है जिसकी कल्चर, रहने के तौर तरीके और विविधता इसे बहुत इंटरेस्टिंग बना देते हैं। जब आप टैक्सी हायर कर शहर में निकलते हैं तो पुराने खंडहर मत ढूंढिए, शहर को देखिए। बहुत खूबसूरत नहीं है पर बहुत खूब है। इसे बखानना इतना आसान नहीं, बस इसकी विविधता देखते बनती है। गरीबी इतनी कि किसी भरे पेट को गिल्ट महसूस हो और अमीरी इतनी जितनी अंबानीज के पास है। कंजर्वेटिविटी, तंग दिमागी इतनी कि कोई लड़की किसी लड़के को छू ले तो बवाल हो जाए और दूसरी जात का हो तो कत्ल हो जाए। और दूसरी ओर सड़कें छोटी छोटी निक्कर पहने जो उनकी पैंटिस जितनी हों वो बिंदास घूमती लड़कियों से भरी हैं। बार में लड़कियों के डांस आम हैं और शराब और सेक्स पब्स में बिखरे पड़े हैं। ये शहर जवान लड़के लड़कियों के लिए खुलेआम घूमने, चूमने और बाहों में बाहें डालकर किसी पार्क में लेटे रहने वाला स्वर्ग है। दूसरी तरफ प्रदूषित हवा के कारण फेफड़ों से संबंधित बीमारियां बहुत हैं। फिल्म बनाने के लिए मुझे वहां ठहरना था, पर लगभग 3-4 महीनों के बाद मुझे सांस लेने में तकलीफ़ होने लगी थी। डॉक्टर को दिखाया तो मुझे किसी पाउडर को एक शीशी में रखकर सांस से खींचने को कहा गया। शायद मुझे वो हवा इसलिए रास नहीं आई क्योंकि मैं दिल्ली से हूँ, जहाँ की हवा पोल्यूटेड तो है पर ड्राई एंड लाइट है। अगर आप प्लेन से मुंबई से दिल्ली आएँ तो एयरपोर्ट पर ही पाएंगे कि हवा हल्की और लेनी आसान है। मुंबई की हवा भारी है। लेकिन मुंबई की एक बात मशहूर है, once a Mumbaite always a Mumbaite. And Delhi वालों को मुंबई का वेदर पसंद है ना मुंबई वालों को दिल्ली का। सबकी पसंद अपनी अपनी है। जैसे ही लगा कि यहाँ तबीयत बिगड़ सकती है, मैं दिल्ली लौट आया। पर पोस्ट प्रोडक्शन के काम के लिए मुंबई आता रहता था, 2 या 3 दिन के लिए वो सहन हो जाता था। एलिफेंटा की केव्स पर जाने के लिए गेटवे ऑफ इंडिया की आर्च यानी मेहराब के नीचे से गुजरना होता है। गेटवे ऑफ इंडिया को किंग जॉर्ज the fifth और क्वीन मैरी के भारत में आगमन के उपलक्ष्य में बनाया गया था। इसे दिल्ली में 1911 में होने वाले दिल्ली दरबार से पहले बनाया जाना था, लेकिन तब तक केवल इसका कार्डबोर्ड मॉडल ही तैयार हो सका था। इसका निर्माण 1915 में आरंभ हुआ था। इसे सार्वजनिक रूप से 4 दिसंबर 1924 को खोला गया था। ब्रिटिश एम्पायर के शासन के अंत में प्रतीकात्मक रूप से ब्रिटिश एम्पायर का लास्ट ट्रुप इसके नीचे से 28 फरवरी 1948 में निकला था। इस सदी के आरंभ से ही इस गेटवे ने 3 टेररिस्ट अटैक्स देखे हैं। 2 बार 2003 में और तीसरी बार जब 2008 में पाकिस्तान से आए कायर टेररिस्ट ने इसके सामने स्थित ताज पैलेस और टावर्स पर हमला किया था। अंधाधुंध गोलियां चलते वो टेररिस्ट जिनके खिलाफ हमारे प्रधानमंत्री अभी यूएन के मंच से, जो विश्व का सबसे बड़ा और महत्वपूर्ण मंच है, वहाँ 17 मिनट का भाषण देकर लौटे हैं। उन टेररिस्ट ने ताज होटल के पीछे एक रेस्टोरेंट में नाश्ता करते मासूम लोगों पर गोलियां दागी थीं। ताज की ही तरह इस रेस्टोरेंट के मालिक ने अपनी ज़िंदा रहने की स्पिरिट मरने नहीं दी और AK-47 से दागी गई गोलियों के निशान को वैसे ही रहने दिया ताकि हम वो नृशंस वारदात भूले नहीं। गेटवे ऑफ इंडिया की भव्य मेहराब के नीचे खड़ा होकर उन बीते दिनों को याद करना और समुद्र की ताज़ी हवा को महसूस करना अपने आप में एक अनुभव है। मैं इस बात को नहीं मानता कि अंग्रेज़ों ने हमारे देश में किसी भी इमारत को खड़ा किया था। उन्होंने सिर्फ आदेश दिए थे, बनाने में किसी अंग्रेज़ का हाथ नहीं था। सब कुछ हिंदुस्तानियों के दिमाग और हाथों की मेहनत से बना। एलिफेंटा केव्स अरेबियन सी में गेटवे ऑफ इंडिया से 10 किलोमीटर की दूरी पर है। वहाँ समुद्र में फेरी या बोट से ही जाया जा सकता है। 1 घंटे का ये सफ़र बेहद सीनिक है। जब आप फेरी से उतरते हैं तो एक छोटी टॉय ट्रेन, जैसे ही टॉय ट्रेन शिमला में है, आपको 1 किलोमीटर आगे केव्स की फुटहिल में ले जाएगी। कैलिफोर्निया से आई मेरी मेहमान को तब बहुत रोमांचक लगा जब 4 तगड़े आदमियों ने उसे एक कुर्सी पर बैठाया और ऊपर 1 किलोमीटर की चढ़ाई पर ले चले। 2 लोग पीछे थे कंधे बदलने के लिए। उसके लिए ये आदमियों को औरतों की गुलामी करवाने जैसी बात थी, जिसने उसे बेहद एक्साइटेड किया था। 7 गुफाएं हैं जो भगवान शिव को समर्पित हैं और इन्हें 7वीं और 9वीं शताब्दी में पूरा किया गया था। सबसे प्रसिद्ध मूर्ति शिव की त्रिमूर्ति सदाशिव है, जो आपको गुफा के प्रांगण से ही दिख जाएगी। 1534 में जब पुर्तगाली यहाँ आए थे तो उन्हें चट्टानों में से काटकर बनाया हुआ एक हाथी मिला था, जिससे इसका नाम एलिफेंटा पड़ा। उन्होंने इन मूर्तियों को तोड़ा और बिगाड़ दिया। ये यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज की प्रोटेक्टेड साइट है। आपको मुंबई की भीड़ और गंदगी अच्छी लगे या ना लगे, मुंबई को आप नकार नहीं सकते। आफ्टर ऑल ये हमारे देश की इकोनॉमिक कैपिटल है। धन्यवाद, नमस्कार।